अब Blessing in Disguise ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। Blessing in Disguise इसका मतलब होता है नुकसान की शक्ल में फायदा होना, कि कोई ऐसी चीज जो शुरू में नुकसानदेह लग रही हो मगर उसका एंड ब्लेसिंग के तौर पे सामने आए, यानी something terrible at first but later results in something good, यानी good outcome from an evil situation, कि जो आपको सिचुएशन नजर आ रही है वो इवल है लेकिन उसका जो नतीजा निकल रहा है वो आपके लिए ब्लेसिंग है, तो इसको कहते हैं Blessing in Disguise। इसके पीछे भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। कहा जाता है कि पुराने जमाने में एक बुजुर्ग था, दो चीजें इसको बहुत प्यारी थी, एक इसका घोड़ा और दूसरा इसका बेटा। ये इन दोनों से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता था। हुआ कुछ यूँ कि एक मर्तबा रात के वक्त उसका जो अस्तबल होता था जहाँ पर घोड़े घोड़े रखे जाते थे, इसके नौकर ने उसका दरवाजा बंद करना भूल गया और रात को वो घोड़ा निकल गया, भाग गया। सुबह जब इसने देखा कि घोड़ा भाग गया, जब इसके हमसायों को पता चला तो वो इसके पास अफसोस करने आए कि आपका घोड़ा तो भाग गया है, आपको बड़ा अजीज था। हुआ कुछ यूँ कि कुछ दिनों बाद वो घोड़ा जंगल से अपने साथ और भी काफी सारे घोड़ों को साथ मिला के वापस आ गया। तो जब लोगों ने देखा, अच्छा ये जो इसका पहले नुकसान नजर आ रहा था ये तो इसका बहुत फायदा हो गया है, so it is a blessing in disguise. Clear? इसी तरीके से एक मर्तबा इसका बेटा घोड़े को ट्रेन कर रहा था, तो उस ट्रेनिंग के दौरान ये फिसला, गिरा और इसकी टांग टूट गई। तो सारे अफसोस करने आए कि ये वाकई बहुत दुख की बात है, बड़ा नुकसान हुआ है आपका, इतना प्यारा बेटा उसकी टांग टूट गई। फिर कुछ दिनों बाद उनके मुल्क में जंग छिड़ जाती है, तो उनका जो बादशाह है वो हुक्म देता है कि पूरे मुल्क से जितने भी नौजवान हैं उनकी फौज में जबरी भर्ती की जाए, उन सबको फौज में भर्ती किया जाए और मैदान जंग में भेज दिया जाए, वहाँ जाकर लड़े। तो इसके गाँव में भी आते हैं, सारे नौजवानों को ले जाते हैं, मगर इसके बेटे को नहीं ले जाते। क्यों? क्योंकि उसकी टांग टूटी होती है, वो लड़ नहीं सकता। तो फिर सारे आते हैं, ये जो पहले नुकसान वाली सूरत लग रही थी, अब तो ये ब्लेसिंग है, it is a blessing in disguise. Clear मेरे बेटे? यानी ऐसी सूरत जो पहले ऐसे लग रहा हो जैसे बड़ी नुकसानदेह है, लेकिन उसका जो आउटकम है, उसका जो नतीजा है, वो एक ब्लेसिंग की फॉर्म में नजर आए। That is known as a blessing in disguise. इसका जुमला कैसे बनाएँगे? The lockdown proved to be a blessing in disguise. ये जो अभी लॉकडाउन हुआ कोविड की वजह से, आप कह सकते हैं it is a blessing in disguise. कैसे? It gave me lots of time to spend with my family. इस लॉकडाउन के नतीजे में अपनी फैमिली के साथ टाइम गुजारना नसीब हुआ, मैंने बहुत वक्त अपनी फैमिली को दिया। तो बज़ाहिर लॉकडाउन यूँ लग रहा था जैसे ये एक नुकसान है, लेकिन इससे ब्लेसिंग क्या निकली, वो ये कि मैंने अपनी फैमिली को बहुत ज्यादा टाइम दिया। इसी तरीके से एक और मिसाल दी जाती है कि एक शख्स एयरपोर्ट पे गया, लेकिन वो जहाज नहीं पकड़ सका, लेट हो गया। हुआ कुछ यूँ के बाद में पता चला कि वो जहाज क्रैश हो गया था।
तो पहले वो दुख हो रहा था उसे कि मैं जहाज नहीं पकड़ सका, मैं लेट हो गया, जहाज उड़ गया, उसे दुख हो रहा था। लेकिन जब उसे पता चला कि वो जहाज आगे जाके क्रैश हो गया तो अब वो खुश हो गया कि ये तो मेरे लिए ब्लेसिंग बन गया कि मैं उस जहाज को नहीं पकड़ सका। सो Blessing in Disguise आपको उम्मीद है याद रहेगा।